Hello everyone, welcome to ixamBee. Fiscal deficit newspaper में तमाम हेडलाइन में मेंशन रहता है कि Fiscal Deficit बढ़ रहा है। कोरोना वायरस की वजह से इकोनॉमी डाउन है और सरकार का Fiscal Deficit बढ़ रहा है, और सारे इकोनॉमिस्ट साथ में ये भी कहते हैं कि सरकार को अपना Fiscal Deficit बढ़ाना चाहिए, इकोनॉमिक ग्रोथ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन Fiscal Deficit होता क्या है, समझा आपने? बहुत सिंपल तरीके से इस डायग्राम को लेकर समझते हैं। देखिए, ये टोटल रिसिप्ट है सरकार का, 2020-21 के बजट एस्टिमेट है, 30 लाख करोड़ के आसपास का टोटल सरकार को आमदनी होनी है, जिसमें टैक्स, नॉन टैक्स और कुछ कैपिटल रिसिप्ट होती हैं। डिटेल में आप जाइए मत, केवल Fiscal Deficit समझना है। तो अगर 30 लाख करोड़ सरकार कमाने वाली है और इस रिसिप्ट में सरकार के बोरोइंग भी इंक्लूडेड है, यानी कि जो लोन लेगी, तो 30 लाख करोड़ का ही खर्चा होगा, जितना आएगा उतना ही जाएगा, उससे ज़्यादा तो खर्च नहीं कर सकते। तो 30 लाख करोड़ के खर्चे के लिए सरकार ने 8 लाख करोड़, 7.96 को मैं 8 लाख मान लेता हूँ, 8 लाख करोड़ जो है वो लोन लिया, यानी कि इतनी कमाई कम पड़ गई। सरकार के जो बाकी स्रोत हैं, टैक्स, नॉन टैक्स, लोन की रिकवरी या डिसइन्वेस्टमेंट करके जो पैसा मिला वो करीब 22 लाख करोड़ मिला, तो 8 लाख करोड़ कम हो गया, वो सरकार का डेफिसिट है। आप रेड लाइन फॉलो कीजिए, dotted red line, borrowing included नहीं है। Fiscal deficit मतलब खर्चे आमदनी से कितने ज्यादा हैं, और आमदनी में आपको बोरोइंग नहीं जोड़नी है क्योंकि बोरोइंग तो लोन है। सरकार लोन लेती है वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से और मार्केट से सरकार बॉन्ड रिलीज करती है, आरबीआई से, बैंकों से जो लोग बॉन्ड खरीदते हैं उनसे सरकार लोन लेती है और उन बॉन्ड पे सरकार ब्याज देती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी जिनको हम बोलते हैं। तो Fiscal Deficit क्या हुआ? खर्चा कितना ज्यादा है कमाई से। अब अगर हमारी कमाई कम होते जाने वाली है क्योंकि इकोनॉमी में ग्रोथ नहीं हो रही है, टैक्स कलेक्शन कम होने वाला है, तो हमारा Fiscal Deficit बढ़ जाएगा कि नहीं? वेरी सिंपल, हमारे खर्चे बढ़ रहे हैं और कमाई घट रही है, तो Fiscal Deficit बढ़ रहा है। लेकिन इकोनॉमिस्ट ये बोलते हैं, और जो सही भी है काफी हद तक, कि सरकार को ये खर्चे बढ़ाते रहने चाहिए क्योंकि खर्चा बढ़ाने से इकोनॉमी में बूस्ट आएगा, इकोनॉमी ग्रो करेगी। जो डायग्राम मैंने पीछे आपको दिखाया उसमें और एक इंपॉर्टेंट टर्म था, प्राइमरी डेफिसिट। देखा आपने? अगर आपको समझ में आ गया what is primary deficit तो कमेंट में लिख के बताइए। ये लिखा हुआ है प्राइमरी डेफिसिट। और अगर आपको समझ में आया प्लीज लाइक करो, शेयर करो, BankBee चैनल को अभी सब्सक्राइब करो।